प्यारे परमेश्वर पिता, प्रभु यीशु मसीह नाजरी के नाम से हम आपके चरणों में आते हैं। प्रभु धन्यवाद करते हैं आपकी भलाइयों के लिए, आपकी आशीषों के लिए। धन्यवाद करते हैं कि आप सदा हमारी चिंता करते हो, हमारी रखवाली करते हो, सदा हमारे संग आप बने रहे हो। प्रभु हम नई वाचा के, we are children of covenant, हम वाचा की संतान हैं जो मसीह यीशु में की गई है। प्रभु हम धन्यवाद करते हैं कि आपने ये अवसर दिया कि पूरा साल हम आपकी आराधना करने पाए, चाहे प्रभु लॉकडाउन हुआ या कुछ भी बातें हुई, पर फिर भी प्रभु आपने हमें संभाला, आपने हमें इन सारी बातों में भी आनंदित रखा, कभी भी हमें कोई भी बातों की कमी घटी नहीं होने दी। और प्रभु आज ये अवसर मिला है कि पूरे साल के ये आखिरी संडे प्रभु के दिन में प्रभु आज फिर से हम आपकी आराधना करने पाए, हम फिर से दुआ और प्रार्थना करने पाए। और प्रभु ये अवसर मिला है कि हम तेरे वचन से कई बातों को आज समझना चाहते हैं। प्रभु मैं मेरा हृदय, मन, आत्मा, शरीर, प्राण आपके हाथों में समर्पित करता हूँ। प्यारे पवित्र आत्मा, सुनने वाले और वचन को ले जाने वाले सभी लोग प्रभु हम तेरे हाथों में समर्पित होते हैं। प्रभु मेरा मुख का कंट्रोल ले। प्रभु मैं नहीं, मेरा ज्ञान नहीं, मेरी बुद्धि नहीं, मेरी सीखी हुई बातें नहीं, पर प्रभु आज तेरे पवित्र आत्मा से प्रभु तेरी बातें लोगों तक पहुंचे। पवित्र आत्मा हम सभी के साथ आज आप बात करिए। सारा आदर, महिमा, सम्मान हम आप ही को देते हैं, प्रभु यीशु मसीह नासरी के नाम से मांगते हैं, <clears throat> आमीन। लूका रचित सुसमाचार उसका दूसरा अध्याय आठ से आठवीं आयत से आगे मैं आपके लिए पढ़ता हूं। और उस देश में कितने गडरिये थे जो रात को मैदान में रहकर अपने झुंड का पहरा देते थे। और प्रभु का एक दूत उनके पास आ खड़ा हुआ और प्रभु का तेज उनके चारों ओर चमका और वे बहुत डर गए। दसवीं और ग्यारहवीं आयत, इसके ऊपर ध्यान दीजिए। ये समझने के लिए मैंने आठवीं और नौवीं आयत पढ़ी थी। दसवीं और ग्यारहवीं आयत। तब स्वर्गदूत ने उनसे कहा, मत डरो, क्योंकि देखो मैं तुम्हें बड़े आनंद का सुसमाचार सुनाता हूं जो सब लोगों के लिए होगा, कि आज दाऊद के नगर में तुम्हारे लिए एक उद्धारकर्ता जन्मा है और यही मसीह प्रभु है। आज दाऊद के नगर में तुम्हारे लिए एक उद्धारकर्ता जन्मा है और वही मसीह प्रभु है। एक ऐसा समय था जब यहूदी लोग, जो ग्रीक एम्पायर, रोमन सल्तनत उनके ऊपर राज कर रही थी, उनसे छुटकारा पाने के लिए आने वाले मसीहा की राह देख रहे थे। और सिर्फ यहूदी लोग ही नहीं पर पूरे विश्व में, क्योंकि हिब्रुओं की पत्री पहला ही अध्याय बताता ही है कि पूर्व युग में हमारे बाप दादाओं ने, हम परमेश्वर ने हमारे बाप दादाओं से थोड़ा थोड़ा और भांति भांति करके बातें की। यानी कि परमेश्वर किसी जाति और कुल, किसी एक संप्रदाय का परमेश्वर नहीं है, वो पूरे विश्व का परमेश्वर है। और इसीलिए आप सबसे पहले देखो, जो मसीह जन्मा था, उद्धारकर्ता जन्मा था, उनको देखने के लिए यहू, जो यहूदिया नगर था, जो इज़राइल था, वहाँ से किसी को पता नहीं चला शायद, पर सबसे पहले पूर्व से, पूर्व कहाँ है? मैं और आप पूर्व में रहते हैं, है ना? इज़राइल और वो सब एशिया के एक पार्ट में है, पर उसके आगे वेस्टर्न कंट्रीज है, but we are eastern countries, हम पूर्वीय देश में रहने वाले लोग हैं। तो हमारे यहाँ से राजा नो, जिसको हम बाइबल उसको माघी राजा कह के तीन राजा वहाँ पर गए थे और उनके साथ पूरे बड़े बहुत सारे लोग थे, सिर्फ तीन ही नहीं थे, है ना, बहुत सारे लोग, क्योंकि राजा कभी अकेला नहीं जाता है, तो बहुत सारे लोग उनके उनको देखने के लिए गए थे। यानी कि परमेश्वर ने ये उद्धारकर्ता प्रभु जब मनुष्य बना और इस पृथ्वी के ऊपर आया, तो पूरे विश्व को उन्होंने, जो भी शास्त्र को जानते हैं, जो भी शास्त्र की बातों को समझते हैं, जो भी भविष्यवाणियों के ऊपर विश्वास करते हैं और भविष्यवाणियों को जांचते हैं, उनको प्रभु प्रकट करता है। और इसीलिए माघी राजा भी वहाँ पर देखने के लिए गए उस उद्धारकर्ता की, वो मसीहा की, राजाओं के राजा को वो वर्शिप करने के लिए, आराधना करने के लिए वहाँ पर पहुँचे। और माघी राजा को परमेश्वर ने बताया उनकी बातों से, एस्ट्रोलॉजी से, पर जब मसीह आ गया उसके बाद ऐसी कोई बातों की संसार को आवश्यकता नहीं है। उसके बाद जो पहला संदेश किसी को मिला तो वो थे गडरिये लोग। हम आज तीन लोग देखेंगे, एक माघी राजा और उसके बाद गडरिये, जिनको ये सुसमाचार, बड़े आनंद का सुसमाचार उनको मिला कि दाऊद के नगर में तुम्हारे लिए एक उद्धारकर्ता जन्मा है, उद्धारकर्ता जन्मा है। ये बड़ा आनंद का सुसमाचार गडरिये को मिला। बट हम यहाँ पर देखना चाहते हैं कि जब ये आनंद का सुसमाचार मिला, जब उद्धारकर्ता अब जन्म ले चुका है, वो बातें जब किसी को बताई गई, उनका रिस्पॉन्स सामने क्या था, उनका रिस्पॉन्स सामने क्या था। गडरिये लोगों ने, प्यारो आगे आप यदि पढ़ो, अ, मैं बेसिकली रोमन कैथोलिक संप्रदाय में जन्मा, वहाँ ही मेरा उछेर हुआ और उसी फेथ में मैं आगे बढ़ा। पर बहुत सारी बातें रोमन कैथोलिक संप्रदाय में बहुत अच्छी है। अ, जो फादर्स और सिस्टर्स, जब हम छोटे थे तो हमें जस्ट वो इमेजिन करवाते थे। आज वो बातें मुझे याद आई और मैं आपसे बताना चाहता हूँ। मान लो कि वो बड़े आनंद का सुसमाचार पहले आपको मिला होता, आप क्या करते? हमें इमेजिन करवाया जाता था कि सोच लो कि आप वहाँ पर मौजूद हो, और हमने ये इमेजिन किया है जब हम छोटे थे कि यदि मैं वहाँ पर होता, यदि मैं उस गडरिया की जगह पर होता, यदि मैं एक गडरिया होता और मुझे वो आनंद का सुसमाचार मिलता तो मैं क्या करता। गडरिये लोगों ने तुरंत वो गए, पहले तो प्रभु को देखा, वो जहाँ पर स्टार रुका हुआ था, जहाँ स्वर्गदूतों ने बताया था, वहाँ पर वो गए, मसीहा को देखा, उद्धारकर्ता को देखा। और सत्रह और अठारहवीं आयत हम पढ़ना चाहते हैं। सत्रह, उनका रिस्पॉन्स क्या था? उन्हें देखकर उन्होंने वह बात जो इस बालक के विषय में उनसे कही गई थी प्रकट की। क्या किया उन्होंने? प्रकट किया। जो भी बातें मसीहा के लिए उनको कही गई थी, जो भी बातें उद्धारकर्ता के विषय में जो मैसेज उनको मिला था, वो उन्होंने पास ऑन की, वो उन्होंने प्रकट की, लोगों को जाकर बताया। और सब सुनने वालों ने उन बातों से जो गडरियों ने उनसे कही आश्चर्य किया। जब लोगों को वो बातें पहुँची, उनको आश्चर्य हुआ कि सच में, क्या सच में वो उद्धारकर्ता मसीहा जन्म ले चुका है? कई लोगों ने विश्वास किया होगा, कई लोगों ने विश्वास नहीं किया होगा। बट जो इम्पोर्टेंट मैं जहाँ पर आपका ध्यान ले जाना चाहता हूँ, वो गडरियों ने जब उनको वो सुसमाचार मिला, वो आनंद का सुसमाचार मिला कि उद्धारकर्ता जन्म ले चुका है, उनका रिस्पॉन्स क्या था? वो तुरंत मसीहा को आराधना करने के लिए, देखने के लिए वहाँ पर पहुँचे और जो भी बातें हुई थी, जो मैसेज उनको मिला था और जो उन्होंने देखा था, वो जाकर अपने लोगों को उन्होंने बताया। इमेजिन करिए, यदि आपको ये सुसमाचार 2020 साल पहले यदि आपको वो बड़े आनंद का सुसमाचार मिला होता, आप क्या करते? शायद मान लो कि आज हमारे लिए, मैं तो उसको बड़े आनंद का सुसमाचार कहूँगा कि मसीह जो आने वाला है, है ना, दूसरा आगमन, प्रभु यीशु मसीह का दूसरा आगमन, वो जो आने वाला है, वो बार-बार मुझे और आपको वो सुसमाचार मिल रहा है। हम क्या कर रहे हैं? मान लो कि वहाँ पर जब प्रभु यीशु मसीह जन्मा था, मैं या आप होते, सबसे पहले शायद हमने व्हाट्सएप से लोगों को वो बातें बताई होगी। हमने जाकर वहाँ यीशु, जो बालक यीशु है, उनके साथ सेल्फी खींची होगी और अपने स्टेटस पे अपलोड किया होगा कि उद्धारकर्ता जन्म ले चुका है। हो सकता है कहीं ने इंस्टाग्राम पे उसको चढ़ा दिया होगा, है ना। मुझे और आपको यदि वो सुसमाचार मिलता, मैं और आप क्या करते? और आज हमारे सामने जिस समय में अभी हम आ चुके हैं, आने वाला मसीह का दूसरा आगमन, वो राजाओं का राजा और प्रभुओं का प्रभु अब राजा के रूप में आने वाला है।
इस संसार के ऊपर उसका राज्य स्थापित होने वाला है। वो आने वाले राज्य की बातें बार-बार लोगों को अब बताई जा रही है। मैं और आप उस आनंद के सुसमाचार को क्या कर रहे हैं? पहले तो विश्वास कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं कि हाँ सच में प्रभु दूसरी बार आने वाला है और राजा के समान बादलों पे राजा के नाई वो आने वाला है, हजारों स्वर्गदूतों और संतों के साथ वो आने वाला है। वो सुसमाचार मुझे और आपको मिल चुका है। हम क्या कर रहे हैं? गडरियों ने जब उनको वो सुसमाचार मिला, उन्होंने वो बातें जाकर प्रकट कर ली। एक ही मनुष्य इस संसार में आया जो मनुष्य नहीं पर परमेश्वर था। हालाँकि मनुष्य देह में वो मनुष्य था, पर वो परमेश्वर था और वो इस पृथ्वी के ऊपर मरने के लिए, बलिदान होने के लिए, लोगों के पापों को अपने आप पर ले लेने के लिए और उद्धार लोगों को देने के लिए इस संसार में जन्मा था, ताकि वो इस पृथ्वी के ऊपर अपना बलिदान करे, वो मृत्यु पाए, पर हर एक व्यक्ति जो उस मसीहा के ऊपर विश्वास करके करे उनको वो अनंत जीवन दे दे। वचन कहता है, जो कोई प्रभु यीशु मसीह पर विश्वास करे उनका नाश ना होगा, पर वो अनंत जीवन पाएँगे। हम आज जो बातें नहीं, हेवन, जब ये गडरियों को ये सुसमाचार मिला तो किसने उन्हों, उनको सुसमाचार दिया था? हेवन ने, स्वर्ग से, स्वर्गदूतों के द्वारा उनको वो सुसमाचार मिला था। दूसरे भी एक इंसान के बारे में आज हम देखना चाहते हैं। ये बात हो गई थी अब तक जो हमने बातें की, वो जब प्रभु यीशु मसीह जन्मा था, उद्धारकर्ता जन्मा था, तब लोगों को प्रकट की गई। पूर्व से आए राजाओं को, मागी राजाओं को, गडरियों को, और भी सिमियोन करके एक इंसान था, एक प्रबोधिका थी, उनको भी बातें बताई गई थी और वो राह देख रहे थे। पर जब मसीह इस पृथ्वी पर आ गया और उन्होंने अपनी सेवकाई शुरू की, तो एक ही सबसे पहला एक इंसान था जिसको प्रभु ने खुद बताया था, और वो यहूदी, वैसे यहूदी थी पर यहूदी नहीं थी वो व्यक्ति, और ऐसी व्यक्ति थी जिसका कोई सोशल स्टेटस नहीं था, समाज उनको धुतकारता था। कौन था वो व्यक्ति जिसको प्रभु ने खुद बताया? एक ही इंसान है जिसको पहले प्रभु ने बताया कि मैं वो मसीह हूं। कौन है वो व्यक्ति? सामरी स्त्री, है ना। आइए हम वचन में आगे बढ़ते हैं। यूहन्ना रचित सुसमाचार, ये आज का मुख्य विषय है, है ना।
यूहन्ना रचित सुसमाचार उसका चौथा अध्याय, इसकी पूर्व भूमिका हम देख लेते हैं। प्रभु यीशु और चेले लोग, अब प्रभु यीशु ने अपनी जाहिर में सेवकाई शुरू कर दी थी। वो लोगों को राज्य की बातें बता रहे थे और कई लोग प्रभु की बातें सुनकर, चमत्कारों को देखकर उनके ऊपर विश्वास कर रहे थे। और उसी बीच परमेश्वर एक दिन, प्रभु यीशु मसीह एक दिन यूहन्ना चौथा अध्याय, मैं पहली आयत से कुछ आयतें आपके लिए पढ़ता हूँ। फिर जब प्रभु को मालूम हुआ कि फरूसियों से दूसरी तीसरी आयत हम पढ़ते हैं, तब वह यहूदिया को छोड़कर फिर गलील को चला और उसको समारिया से होकर जाना अवश्य था, इसलिए वह सुखार नामक सामरियों के एक नगर तक आया, जो उस भूमि के पास है जिसे याकूब ने अपने पुत्र यूसुफ को दिया था, और याकूब का कुआँ भी वहीं था। अतः यीशु मार्ग का थका हुआ उस कुएँ पर यूँ ही बैठ गया। यह बात छठे घंटे को के लगभग हुई। इतने में एक सामरी स्त्री जल भरने आई। इतने में एक सामरी स्त्री जल भरने के लिए आई। प्रभु यीशु मसीह कहाँ जा रहे थे, क्यों जा रहे थे, वो सब उनको पता था। सामरी स्त्री के साथ उनकी भेंट, उनकी मुलाकात, वो मैं उनको कहता हूं कि heavenly appointed but earthly executed. स्वर्ग ने उनकी नियुक्ति की थी, ये अपॉइंटमेंट स्वर्ग से नियुक्त हुई थी और पृथ्वी के ऊपर उनका एग्जीक्यूशन हुआ था। जब प्रभु यीशु मसीह उस कुएँ पर बैठ जाते हैं, शिष्य लोग खाना लेने के लिए उस सुखार या आसपास के कोई नगर में वो गए और प्रभु यीशु वहीं ही रुकते रुके, क्योंकि उनको पता था कि अभी वो सामरी स्त्री आएगी और मुझे उनको मेरे विषय में बताना है। सामरी समरूनी लोग, यहूदी लोग उनको धुतकारते थे। सामरी और यहूदी के बीच में कोई ऐसा नाता नहीं था, कोई रिश्ता वो लोग नहीं रखते थे। यहाँ तक कि उनके पास से कुछ लेना या उस, उससे इवन बात करना वो भी उन उनके लिए अच्छा नहीं, वो लोग अच्छा नहीं मानते थे। उसकी हिस्ट्री थोड़ी अलग मैं थोड़ा बता दूं तो नॉर्थ और साउथ, इसराइल का जो नॉर्थ भाग है वहां समारिया था, समरून था, और साउथ में जेरूशलेम था। और ये दोनों भाग समरूनी लोग उनको क्यों वो धुतकारते थे, तो वो एक मिश्रित प्रजा थी, पूर्ण यहूदी नहीं पर मिश्रित प्रजा, जो वहां के लिए जो फॉरेनर्स थे वो वहां पर आए और कुछ यहूदी जो उसके साथ मिश्रित हो गए और उनकी जो संतान और वो यहूदी लोग वो बाद में यहूदी नहीं कहलाए जा सकते, पर वो उनको सामरी कहा गया क्योंकि वो समरून में रहते थे। और उनको यहूदी लोग कभी भी उनके साथ रिश्ता नहीं रखते थे, उनका उन, उनके साथ इवन बात करना भी वो जायज नहीं मानते थे। और उस सामरी स्त्री को प्रभु अपने विषय में बताने वाले थे और वो वहां पर रुके। और जब सामरी स्त्री आई तो उनसे प्रभु पानी के विषय में बात करते हैं। क्यों पानी के विषय में? क्योंकि वो सामरी स्त्री को, उनके विषय में हम काफी कुछ बातें जानते हैं, उसके डिटेल में हम नहीं जा रहे, पर पानी भरने के लिए वो आती थी, दोपहर में आती थी, क्योंकि या सुबह जाए या शाम को जाए तो दूसरी स्त्रियां भी वहां पर आए और उनका जो सोशल स्टेटस था, उनका जो रिलेशनशिप स्टेटस था, वो एक, उनका अभी कोई पति नहीं था, ऑलरेडी वो कई पति कर चुकी थी, अपने संबंधों में उनके संबंध उनके लिए काम नहीं कर रहे थे और संबंधों की बाबत में वो असंतुष्ट थी। बहुत कुछ बातें हम उनके विषय में कह सकते हैं, पर देखो प्यारो, परमेश्वर ने उनके लिए योजना की थी। जैसे आपको और मुझे एक समय पर प्रभु यीशु मसीह का सुसमाचार मिला, वो भी परमेश्वर की योजना थी, वो भी स्वर्ग से नियुक्त, नियुक्त की गई योजना थी आपके और मेरे लिए। पर डिपेंड ये करता है कि आपने उनका रिस्पॉन्स कैसे किया। आज जो कोई भी प्रभु यीशु मसीह पर विश्वास करते हैं, जो कोई भी मसीही है, प्रभु के पीछे चल रहे हैं, उनके लिए ये परमेश्वर की योजना थी। और वो योजना सिर्फ आपके और मेरे लिए नहीं, पर हर एक इस सृष्टि के ऊपर के हर एक मनुष्य के लिए है। इसीलिए प्रभु का वचन कहता है कि इस छोटे में से एक, एक का भी नाश ना हो, वो परमेश्वर की इच्छा है। पर कहां पर दिक्कत आती है कि हमें स्वतंत्रता दी गई है, freedom of choice, freedom of will, कि हमें रिस्पॉन्ड करना है कि वो सुसमाचार को हम ग्रहण करें या उसको त्याग दे, उसको छोड़ दे, उन बातों पर विश्वास ना करे। जब आपको और मुझे प्रभु का सुसमाचार मिला, वो भी परमेश्वर ने नियुक्त किया था। धन्यवाद करें, सदा धन्यवाद करें अपने उद्धार के लिए कि प्रभु ने आपके लिए योजना की थी। एक ऐसे इंसान को कोई ना कोई आपके पास आया होगा, किसी ना किसी ने तो आपको कलीसिया में आने के लिए या प्रभु यीशु मसीह के विषय में बताया होगा। प्यारो, वो परमेश्वर की योजना थी और जिसने भी आपको सुसमाचार दिया वो भी परमेश्वर की योजना में थे। कितनी अद्भुत बातें हैं और कितना अद्भुत है ये परमेश्वर जो आपके लिए व्यक्तिगत योजना बनाता है, आपके और मेरे लिए व्यक्तिगत वो योजना बनाता है। वो आपकी चिंता करता है, आपके उद्धार के लिए वो सदा कार्यरत है। और जितने भी लोग इस पृथ्वी के ऊपर है उनको किसी ना किसी रीति से, क्योंकि हम परमेश्वर को जानते हैं कि वो बड़ा दयालु है, वो बड़ा दयालु है, तो जरूर वो हर एक व्यक्ति के लिए योजना करता है। जैसे इस सामरी स्त्री के लिए उन्होंने योजना की।
वचन कहता है कि पिता के खींचे बिना कोई भी मनुष्य, कोई भी इंसान इस पृथ्वी का प्रभु यीशु मसीह के पास आता नहीं है। यानी कि वो पिता की इच्छा थी, वो परमेश्वर की इच्छा थी। जैसे सामरी स्त्री के लिए परमेश्वर ने योजना की, आपके, मेरे और हर एक मनुष्य जिस, जो इस पृथ्वी के ऊपर है, उनके लिए परमेश्वर की योजना तो है, पर आप और मैं जो प्रभु यीशु मसीह को जान चुके हैं, हमारा भी एक रोल है प्यारो, कि हम लोगों के जाकर परमेश्वर की जो योजना है लोगों को तक उद्धार की बातें पहुँचाने की, लोगों तक मसीह में जो उद्धार है, मसीह में जो पापों की क्षमा है, मसीह में जो अनंत जीवन की आशा है, वो लोगों को देने के लिए हम उस योजना का पार्ट बने, हम उस योजना में शामिल हो, वो जानना बहुत ही आवश्यक है। हम आगे बढ़ते हैं। जब सामरी स्त्री को प्रभु ने बात करना शुरू किया तो पानी के विषय में बात की, क्योंकि वो सामरी स्त्री हर रोज दोपहर में वहाँ पानी भरने के लिए आती थी, क्योंकि यदि वो सुबह जाए या शाम जाए तो उनके संग जो स्त्रियाँ वो भी पानी भरने के लिए जाती, वो उनको ताने मारती होगी, उनके ऊपर हंसती होगी, उन, उनके विषय में अच्छी बातें वो नहीं बोलती होगी, और वो कहीं ना कहीं उस स्त्री को हर्ट करता होगा। और इसीलिए वो दोपहर में दो बारह बजे दोपहर में वो पानी भरने के लिए जाती थी। पर वो भला परमेश्वर, देखो उनके लिए उसके समय का भी परमेश्वर ने ख्याल रखा और अकेले में उनसे बात की। और प्रभु उनकी आवश्यकता के अनुसार उनका ध्यान जहाँ पर था पानी के ऊपर, प्रभु उस पानी की बात को लेकर, उस पानी की चीज को लेकर उनके संग बात करते हैं कि मेरे पास ऐसा जल है, यदि तू वो जल पिए, यदि वो जल कोई पाए तो उनको फिर पीने की आवश्यकता ना होगी, और वो अपने, उनके अपने आप में एक अनंत जीवन का सोता बन जाएगा। यानी कि जो कोई उस पानी को पालेगा, जो कोई उस पानी को पी लेगा, उनके हृदय, उनके उदर में से, उनके अंदर से वो अनंत जीवन का सोता बहेगा और कई लोग उनसे आशीषित होंगे, कई लोग उनसे पानी, अ, अनंत जीवन का पानी पिएँगे। यानी कि उद्धार की वो बातें, अनंत जीवन की बातें ऐसे लोगों से आगे बढ़ेगी। वहाँ सामरी स्त्री प्रभु से कहती है, बहुत कुछ बातें हैं, हम डिटेल में नहीं जा रहे अ, समय के कारण। वहाँ सामरी स्त्री कहती है कि मुझे वो पानी दे। और जब प्रभु उनसे कहता है कि जाके अपने पति को लेकर आ, वो कहती है कि मेरा पति नहीं है, मेरा कोई पति नहीं है। प्रभु कहता है कि सच कहा तूने, तेरा कोई पति नहीं है।
और आगे वो कहती है कि तू मुझे भविष्य वक्ता मालूम पड़ता है। और उसके बाद जो बातें होती है कि वर्शिप के विषय में कि तुम यहूदी लोग कहते हो कि यरूशलेम में मंदिर में आकर आराधना करनी चाहिए, पर हम तो इस पहाड़ के ऊपर आराधना करते हैं। प्रभु कहता है कि ऐसा समय आ रहा है जब ना वो मंदिर, ना कोई चोटी, ना कोई पहाड़, पर आत्मा और सत्यता से, हृदय से परमेश्वर की आराधना करना करना है। कोई पहाड़ या ऐसी जगह पर जाना आवश्यक नहीं रहेगा, क्योंकि परमेश्वर की योजना में परमेश्वर जो काम इस पृथ्वी के ऊपर करना चाहता था कि परमेश्वर का राज्य स्थापित करना, प्यारो सबसे पहले परमेश्वर का राज्य हमारे हृदयों में स्थापित होता है। इसीलिए प्रभु कहता है कि परमेश्वर का राज्य तुम में है, हृदय से वो शुरू होता है और इस पृथ्वी के ऊपर वो एग्जीक्यूट होने वाला है। और वो जब प्रभु यीशु मसीह आए तब से वो शुरुआत हो चुकी है, वो परमेश्वर के राज्य की शुरुआत हो चुकी है। जिन जिन लोगों ने प्रभु यीशु मसीह को स्वीकार किया, जिन जिन लोगों ने प्रभु यीशु मसीह को राजा के रूप में, अपने उद्धारकर्ता, अपने प्रभु के रूप में मान लिया, उस हृदयों में परमेश्वर का राज्य स्थापित हुआ। सामरी स्त्री को, ये अकेली स्त्री जिनको प्रभु ने खुद कहा, 25 और 26वीं आयत, यूहन्ना 4 25 और 26वीं आयत, स्त्री ने उनसे कहा, मैं जानती हूं कि मसीह जो ख्रिस्त कहलाता है आने वाला है, जब वह आएगा तो हमें सब बातें बता देगा। वो सब बातें हमें बता देगा। प्यारो सोचो, एक सामरी स्त्री, एक समरून में रहने वाली स्त्री जिनका जीवन हमारी नजरिए से अच्छा नहीं है, लोगों की नजरिए से अच्छा नहीं है, लोग उनको धुतकारते हैं, लोग उनके विषय में बहुत सारी बातें करते हैं, पर उस व्यक्ति के लिए परमेश्वर की योजना थी। और कितना बड़ा सौभाग्य, मैं इसको सौभाग्य मानता हूँ, इट्स अ प्रिविलेज, ये सौभाग्य है उसके लिए कि सबसे पहले यदि मसीह ने, खुद प्रभु ने किसी को बताया हो कि मैं मसीहा हूं, तो वो ये व्यक्ति थी। ना कोई बिशप, ना कोई पास्टर, ना कोई राब्बी, ना कोई शास्त्री, ना कोई फरीसी, पर एक सामरी स्त्री जिसका इस संसार में, उस समाज में कोई स्थान नहीं था, उसको प्रभु सामने से कहते हैं कि मैं मसीहा हूं। छब्बीसवीं आयत, यीशु ने उससे कहा, मैं जो तुझसे बोल रहा हूं वही हूं, मैं ही वो मसीहा हूं। सामरी स्त्री के बारे में सोचिए प्यारो, कि भले ही उनका कोई सोशल स्टेटस, स्टेटस नहीं था, समाज में, संसार में उनका कोई ऐसा स्थान नहीं था, लोग उसको धुतकारते थे, पर उसको पता था वो आराधना करने जाती होगी, वो प्रभु की बातों के ऊपर उन्होंने सुना तो होगा, उनको वचन तो पता था कि मसीहा आने वाला है और वो जब आएगा तो जो बातें सब हमारे विषय में है वो सब कुछ बता देगा। कई बार हम लोगों की कुछ बातें शायद वो सही हो गलत हो कुछ जानते नहीं है, किसी ने बताया, हमने सुना, हमने आगे पास ऑन किया। बहुत सारी बातें ऐसे ही हम बोलते हैं, आगे पास ऑन करते हैं, मजा आता है, किसी के विषय में बात करना मजा आता है। और जिसके विषय में बात करते हैं हम सोचते हैं कि क्या ये इंसान, और प्रभु ऐसे ऐसे एक व्यक्ति को खुद आकर बताते हैं कि मैं वो मसीहा हूं। ऐसे व्यक्ति के लिए परमेश्वर योजना बनाता है। प्यारो, आपका और मेरा नजरिया और परमेश्वर का नजरिया अलग है। आप और मेरी, आपकी और मेरी आंखें, मेरी सोच इस संसार की रीति से शायद कई बार हम चलते हैं, पर परमेश्वर हर एक व्यक्ति की चिंता करता है। वो हर एक व्यक्ति को मौका देता है, मौका पर मौका देता है, और ये उनके हाथ में है सामने। प्यारो, ये भी बहुत ही जरूरी है कि उस सामरी स्त्री ने जब उनको पता चला कि हाँ मसीहा आने वाला है, और जब प्रभु ने कह दिया कि मैं ही वो मसीहा हूं, प्यारो उनका जीवन वहां पर बदल गया। प्रभु यीशु के संग की ये एक मुलाकात उस सामरी स्त्री को, जिसको शायद हम पापी नहीं स्त्री कह सके, शायद हम उसको, उसका जीवन अच्छा नहीं था, उनके जीवन का कोई ठिकाना नहीं था, ऐसा हम बोले, पर उस स्त्री ने उस बात को ग्रहण कर लिया। और ग्रहण ही नहीं किया, आगे वो क्या कहती है, तुरंत वो उनका उस समय की उनकी प्रायोरिटी थी पानी को घर पे ले जाना। वो अपनी मशक को, अपने घड़े को वो लेकर आई थी कि उसमें वो पानी भरकर ले जाएगी। उनका ध्यान पानी के ऊपर था, पर जब उनको पता चला कि ये मसीहा, ये उद्धार करता है, उन्होंने अपनी, अपनी मसक, अपना घड़ा वहां ही छोड़कर वो नगर में दौड़ पड़ी। वो नगर में दौड़ पड़ी। तब स्त्री, 28वीं आयत, तब स्त्री अपना घड़ा छोड़कर नगर में चली गई और लोगों से कहने लगी, आओ एक मनुष्य को देखो जिसने सब कुछ जो मैंने किया है मुझे बता दिया। सब कुछ जो मैंने किया है मुझे बता दिया। कहीं यही तो मसीह नहीं है जो उनको मिला था। मसीह की पहचान जब उसको मिली इस पृथ्वी के ऊपर, उस उद्धारकर्ता ने जब उनको बता दिया, उनके ऊपर प्रकट हुआ कि मैं उद्धार करता हूं, यीशु मसीह मैं उद्धार करता हूं, उन्होंने अपनी प्रायोरिटी को छोड़ दिया, वहां पर ही रख दिया और वो लोगों को वो बातें बताने के लिए दौड़ पड़ी। जो उनको मिला था वो आगे पास ऑन करने के लिए वो दौड़ पड़ी।
अपने नगर में गई जहाँ लोग उनको धुतकारते थे, वही लोग जो उनको ताने मारते थे, पर एक ऐसा सामर्थ्य, क्योंकि बाइबल बताती है, पवित्र शास्त्र कहता है कि ये सुमा, सु, सुसमाचार एक सामर्थ्य है। अब वो सामर्थ, अब वो सुसमाचार का सामर्थ उनके हृदय में आ चुका था, उनके जीवन में आ चुका था और उन्होंने किसी की परवाह नहीं की और वो लोगों के संग, लोगों के सामने वही नगर में, अपने ही नगर में दौड़ पड़ी और लोगों को बताती है कि जो जो मैंने किया है उस मसीहा ने मुझे बता दिया। एक इंसान है जिन्होंने मुझे बता दिया, आओ और देखो क्या वो ही मसीही है क्या, क्या यही तो मसीहा नहीं है। वो दौड़ पड़ी अपने लोगों के बीच में और उनकी वो गवाही उस नगर के लोगों को प्रभु यीशु मसीह के पास ले आई। उनकी वो गवाही लोगों को, अपने लोगों को मसीह के पास ले आई। प्यारो, इस सामरी स्त्री के साथ कभी भी हम अपने आप को अ, सरखाने की नहीं, हम उनके संग अप-, अपने आप को जोड़ने की कोशिश कभी नहीं करते। यदि हम पूछे कि बाइबल का कौन सा पात्र आपके साथ मेल खाता है, हम कहेंगे कि मैं तो दाऊद जैसा हूँ, मेरा, मेरा जीवन, मैं तो दाऊ-, दाऊद के समान मैं हूँ। मैं, कोई कहेगा मैं मूसा के समान हूँ, कोई अच्छे अच्छे, कोई कहेगा कि मैं पौलुस के समान हूँ, कोई कहेगा कि मैं तो एस्तर, एस्तर के समान हूँ। उनके जीवन के साथ मेरे जीवन की बातें बहुत सारी मेल खाती है। पर हम कभी नहीं चाहेंगे कि कोई कहे कि हाँ मैं तो उस सामरी स्त्री के समान हूँ। कोई नहीं चाहता कि ऐसा पात्र बने। पर प्यारो, परमेश्वर ऐसे व्यक्ति के लिए योजना बनाता है और उसको उद्धार का सुसमाचार देते हैं। उनके, उनके सामने अपने आप को वो मसीहा प्रकट करता है और वो एक व्यक्ति उसके पूरे नगर के लिए सुसमाचार का जीवन का स्रोता बन जाता है, क्योंकि उसने वो पा लिया था, उस पानी को उसने पा लिया था। स्त्री ने, उस सामरी स्त्री ने पानी का जो घड़ा था वो तो छोड़ दिया, पर अनंत जीवन के जल को उसने पा लिया। हालेलुया। और वह ऐसा उमड़ा, ऐसा उमड़ा कि उनके पूरे समरून के नगर में, वो सुखार नगर में, उनके पूरे नगर में वो मसीहा को मिलाने के लिए वो एक जरिया बन गई। वो अपने आप में, क्योंकि प्रभु ने कहा था जो कोई भी इस पानी को पाले वो उसके, उसके अपने आप में जीवन का सोता वो बन जाएगा। ये सामरी स्त्री, वो घड़े को उसने छोड़ दिया, इस सांसारिक, सिंबॉलिक सांसारिक पानी को उसने वहाँ पर छोड़ दिया, वो, वो शायद उनसे छूट गया, पर उसने अनंत जीवन के जल को पा लिया, उसने अनंत जीवन को पा लिया। और उतना ही नहीं कि वो उसने पाया, पर अनेक लोगों के लिए वो अनंत जीवन को पाने का जरिया बन गई। वो अपने आप में जीवन का सोता बन गई, जैसे प्रभु ने कहा था। प्यारो, कभी भी किसी भी इंसान को छोटा या कमजोर मत मानिए। हमारी सोच गलत हो सकती है, पर परमेश्वर की सोच और हमारी सोच में बहुत ही अंतर है। आज कलीसिया में बहुत सारी बातें बहुत सारी जगहों पर हो रही है। मैं कहना चाहता हूं कि क्यों हम लोगों के सिर्फ दोष ही देखें, क्यों ना उनकी अच्छाइयों को भी देखें। परमेश्वर किसी का भी उपयोग कर सकता है, किसी को भी अपने सुसमाचार का जरिया बना सकते हैं। जैसे सामरी स्त्री ने उस बातों को ग्रहण कर लिया, उस सुसमाचार को मसीहा के विषय में जो उनको बातें मसीहा से मिली, उसने उसको पा लिया और आगे अपने नगर में अपने लोगों को उन्होंने पहुंचा दी। और उसके बातों को सुनकर पूरा समरून नगर के लोग वहां पर आए और मसीहा को मिले और मसीहा उनके संग रहे, उनके साथ बातचीत की। हम चाल, अ, 41 और 42 आयत पढ़ेंगे और उसके बाद एक छोटी सी बात समझकर हम इस वचन को समाप्त करेंगे। उसके वचन के कारण और भी बहुत से लोगों ने विश्वास किया और उस स्त्री से कहा, अब हम तेरे कहने ही से विश्वास नहीं करते, क्योंकि हमने आप ही सुन लिया और जानते हैं कि यही सचमुच में जगत का उद्धार करता है। पहले उन्होंने कैसे विश्वास किया? सामरी स्त्री ने, उस स्त्री ने जो बातें उनको बताई थी नगर के लोगों को, पहले उसके ऊपर विश्वास किया, यानी कि उस सामरी स्त्री की गवाही, प्यारो आपकी और मेरी गवाही वो लोगों को प्रभु तक खींच ला सकती है। लोगों को बताइए, ऐसा कोई भी टेंशन या चिंता मत करिए। मान लो कि यदि सामरी स्त्री ने सोचा होता कि मेरा तो कोई नहीं सुनेगा, मैं लोगों के पास जाऊंगी, मेरे ऊपर लोग हंसेंगे, मेरे ऊपर बातें बनाएंगे, उन्होंने कोई चिंता नहीं की, कोई परवाह नहीं की, पर जो उनको मिला था बड़े आनंद का सुसमाचार के मसीह उद्धारकर्ता हमारे बीच में है, उन्होंने जाकर अपने लोगों को बताया। प्यारो, कैसी, कौन सी ऐसी बातें हैं जो आपको पीछे रखती है सुसमाचार को ना बताने में? हो सकता है आपको लगता हो कि मेरा कौन सुनेगा। प्यारो, आपके सामने वो सामरी स्त्री तो कुछ नहीं थी, आपकी और मेरी परिस्थिति अच्छी है। शायद किसी को लगे मेरे पास समय नहीं है, और ये बोलना ही अपने आप में एक बड़ा झूठ है कि मेरे पास समय नहीं है। समय निकालना पड़ता है, समय किसी के पास होता नहीं है। कई बार लोग बोलते हैं मैं I am so busy, मैं बहुत बिजी हूँ। बिजी कहाँ पर हो? क्या आपको पता है आप कहाँ पर बिजी हो? यदि पता ही नहीं है तो आप कैसे बिजी हो?
कौन से ऐसे हिंड्रेंसेस है, कौन सी ऐसी बातें हैं जो आपको पीछे रखती है सुसमाचार को ना बताने में, प्रभु यीशु मसीह के विषय में लोगों को ना बताने में? कौन सी ऐसी बातें हैं? सोचिए और ओवरकम करिए। सामरी स्त्री ने यदि सोचा होता कि मैं क्यों जाऊं, मेरा तो कोई नहीं सुनेगा, मेरा जीवन अच्छा नहीं है, मे, मेरी मेरी परिस्थिति, मेरी सोशल सामाजिक, मेरी कोई, मेरा कोई सामाजिक स्थान नहीं है, क्यों कोई मेरी सुनेगा? अगर उस, उसने ऐसा सोच लिया होता तो वो नगर और नगर के लोग प्रभु यीशु मसीहा को कभी ना मिल पाते। प्यारो, परमेश्वर ने आपके और मेरे लिए भी व्यक्तिगत योजना बनाई है। आप और मैं परमेश्वर की योजना में हैं। इसीलिए वचन तो कहता है कि आपके लिए जो योजनाएँ मैं रखता हूं, आपके लिए जो विचार मैं रखता हूं, वो हानि के नहीं है, परंतु शांति के है, लाभ के है। परमेश्वर की योजनाएँ आपके और मेरे लिए है, पर ये डिपेंड इस बात के ऊपर करता है कि हम, मैं और आप उसको कैसे रिस्पॉन्ड करते हैं, मैं और आप कैसे उस बातों को लेते हैं, कैसे हम सोच करते हैं, कैसे हम विचार करते हैं। प्यारो, आपको और मुझे भी हो सकता है कोई पांच साल से प्रभु में होगा, हो सकता है कोई एक साल से प्रभु में होगा, हो सकता है कोई कुछ दिनों से या कुछ महीनों से प्रभु में होगा, हो सकता है कोई बीस बीस साल और बाईस बाईस साल से प्रभु में है। जैसे उस सामरी स्त्री को जब मिला, उन्होंने किसी बात की परवाह नहीं की, तुरंत उसी समय उसने घड़े को छोड़ दिया और वो अनंत जीवन की बातें, मसीहा की बातें लोगों तक पहुंचाने के लिए निकल पड़ी। सबसे पहले लोगों ने विश्वास किया सामरी स्त्री के गवाही के द्वारा, और उसके बाद प्रभु को उन्होंने रिक्वेस्ट किया कि तू मेरे नगर में रहे, हमारे नगर में रहे, और वो थोड़े दिन वहां पर रहता है। और उसके बाद ये बातें लिखी गई है कि अब वो स्त्री से कहते हैं कि अब हम सिर्फ तेरे कहने से, हे सामरी स्त्री, तूने जो बातें मसीहा के विषय में बताई, सिर्फ उसके कहने से ही नहीं, पर अब हम तेरे कहने से ही से विश्वास नहीं करते, क्योंकि हमने आप ही सुन लिया और जानते हैं कि यही सचमुच में जगत का उद्धार करता है। प्रभु का वचन, प्रभु की बातें, वो प्रभु का वचन है। आज प्रभु की बातें, वो वचन बाइबल हमें मिला है। गवाही और प्रभु का वचन, ये दोनों अनेक लोगों को प्रभु में लाने का जरिया बन जाएगा। हो सकता है आपकी गवाही कई लोगों के लिए आशीष का कारण बने, पर वो गवाही जब प्रभु के पास लोगों को ले आती है, उसको जो देना है वो है प्रभु का वचन। क्योंकि हो सकता है मैं और आप शायद कभी ना कभी इस संसार में रहे या ना रहे, यदि प्रभु का आगमन में देरी है तो, पर वचन वैसा का वैसा। और जब तक प्रभु का वचन तो कहता है कि ये पृथ्वी और आकाश टल जाएँगे पर मेरी बातें नहीं टलेगी, यानी कि अनंत काल के लिए ये वचन वैसा का वैसा है। आपकी गवाही और परमेश्वर का वचन, ये दोनों चीजें हमें लोगों को देनी है।
गवाही वो लोगों को प्रभु में खींच लाएगी और प्रभु का वचन वो लोगों को प्रभु में स्थिर बने के, बने रहने के लिए, प्रभु में आगे बढ़ने के लिए, प्रभु की पहचान में, प्रभु के साथ के संबंध में आगे बढ़ने के लिए प्रभु का वचन वो उनकी सहायता करेगा। प्रभु का वचन उसमें वो सामर्थ्य लाएगा। परमेश्वर का वचन ही सब बातों में, यानी कि आत्मिक, जब हम स्पिरिचुअल ग्रोथ की बात करते हैं, वचन, प्रार्थना और परमेश्वर के साथ का संबंध वो हमें आगे बढ़ाता है। जैसे सामरी स्त्री ने अपने उनको जो मिला था वो उन्होंने लोगों तक पहुँचा दिया। प्यारो, आपको और मुझे भी बड़े आनंद का सुसमाचार मिल चुका है। मैंने और आपने उद्धारकर्ता को जान लिया है, मैंने और आपने उस उद्धार को पा लिया है, पर बैठे मत रहिएगा। कई लोग उस उद्धार की आशीष को लेकर बैठ रहे, आगे उन बातों को नहीं पहुँचा रहे। प्रभु के एक दास कहते हैं कि इन सीजन और आउट ऑफ सीजन, चाहे सा, सानुकूल परिस्थिति हो या प्रतिकूल परिस्थिति हो, पर हमें सुसमाचार करते रहना है। परिस्थितियाँ चाहे जैसा भी हो, चाहे लॉकडाउन हो, जरिया हमें ढूंढना है कि हम कैसे लोगों तक प्रभु की बातें को, बातों को पहुंचाएँगे। चाहे कोई भी आने वाले समय में, चाहे कोई भी हो, कुछ भी हो, पर हमें सुसमाचार को आगे ले जाना है और राज्य का सुसमाचार लोगों को बताना है। राज्य का सुसमाचार क्या है कि प्रभु यीशु मसीह इस पृथ्वी पर आए, आपके और मेरे और इस संसार के लिए, पापों के लिए उन्होंने बलिदान किया। जो कोई उसके ऊपर विश्वास करके करे उनके पापों को क्षमा कर दिया गया है और वो उद्धार पाए हैं। और जब वो तीसरे दिन पुनरुत्थान होकर चालीस दिन लोगों के संग रहकर वो जब गए, उन्होंने प्रॉमिस किया कि पवित्र आत्मा आप पर आएगा और पवित्र आत्मा आप पाओगे और सुसमाचार को आप प्रकट करोगे पृथ्वी की छोर तक। और उन्होंने कहा था कि मैं फिर से आऊँगा, यानी कि प्रभु यीशु मसीह का दूसरा आगमन, it's a part of gospel of kingdom of God. परमेश्वर के राज्य के सुसमाचार में जो अहम बात है कि वो मसीहा जो इस पृथ्वी के ऊपर उद्धार, जो लोगों को उद्धार देने के लिए आया था, जो जिन्होंने लोगों को उद्धार दिया, वो फिर से आने वाला है और इस पृथ्वी के ऊपर अपना राज्य स्थापित करना, करने वाला है। उस राज्य के विषय में, राज्य की बातों के विषय में हमें लोगों को बताना है। प्रभु यीशु मसीह में उद्धार की बातों को लोगों को बताना है। प्यारो, आपकी गवाही और परमेश्वर का वचन, ये सब हमें परमेश्वर को देना है। उन माघी राजा को जब पता चला, वो भी गए प्रभु को देखने के लिए और वहाँ जाकर वो पहले राजा को मिले थे कि यहाँ पर राजा जन्मा है, उद्धारकर्ता जन्मा है। गडरियों को वो संदेशा मिला। प्यारो सोचो, India या पारसी कोई भी, वो जो भी ना माघी राजा जो भी थे, हमारी, हमारी भूमि से, हमारी ओर से वहाँ पर गए थे।
कितनी दूर एक राजा के स्टार को सिर्फ देख के, उस उद्धारकर्ता के स्टार को देखकर वो इतनी लंबी यात्रा कर, करके गए। उनका रिस्पॉन्स देखिए। हमें सिर्फ चर्च जाना होता है, अभी तो सिर्फ ऑनलाइन हो, होना होता है, उसमें हमें दिक्कत होती है, ऑनलाइन होने में हमें दिक्कत होती है। मागी लोग इतनी दूर यात्रा करके उस मसीहा को देखने के लिए गए और राजा को बताया कि उद्धारकर्ता यहाँ पर जन्मा है, राजा जन्मा है। गडरियों को जब मिला, उन्होंने अपनी भेड़ों को वैसा का वैसा छोड़कर जहाँ स्टार था, जहाँ मसीहा जन्म ले चुका था, वहां पर वो गए। उनका रिस्पॉन्स, और उसके बाद उन्होंने लोगों को बताया उस बड़े आनंद के सुसमाचार के विषय में। सामरी स्त्री को जब अपने जीवन में वो उद्धारकर्ता मिल गया, उद्धारकर्ता की बातें जब उनके संग आई कि मैं ही मसीहा हूं, उन्होंने जाके उस उद्धार की बात को, उस मसीहा की बात को अपने नगर के लोगों को पहुंचा दिया। प्यारो, मैं और आप भी उस मसीहा को जान चुके हैं। उस उद्धार की बात को मुझे और आपको वो बातें हमें मिल गई है, उस उद्धार को हमने पाया है। आपका और मेरा रिस्पॉन्स क्या है? आइए हम आखिरी प्रार्थना करते हैं। सभी लोग आंखें बंद करें। प्यारे परमेश्वर पिता, प्रभु यीशु मसीह नासरी के नाम से हम आपके चरणों में आते हैं। पिता, जो भी बातें तेरे वचन के द्वारा हम तक पहुंची है, पिता होने दे कि ये वचन हमारे हृदयों में एक बीज के समान बस जाए और आने वाले समय में हम भी उस सामरी स्त्री के तरह, हम भी उस गडरियों की तरह, हम भी उस माघी राजाओं की तरह हम बैठे ना रहे, पर हम प्रभु तेरे सुसमाचार को अनेक लोगों तक ले जाए। उस सामरी स्त्री ने अपनी किसी भी बात की परवाह नहीं की, पर प्रभु तेरे सुसमाचार की बातों को लोगों को पहुंचाया। अब अपने नगर के लिए वो अपने आप में जीवन का श्रोता बन गई। प्रभु हम प्रार्थना करते हैं कि मुझे और हम सबको सुनने वाले हर एक व्यक्ति को प्रभु आप आपके अनंत जीवन का श्रोता बनाइए कि हम तेरे सुसमाचार के वाहक बन जाए, हम तेरे सुसमाचार के माध्यम बन जाए, हम जहां कहीं भी जाए प्रभु तेरे उद्धार की बातें लोगों को बताए। प्यारे परमेश्वर पिता, जितने भी लोग हमें देख रहे हैं, सुन रहे हैं, उनकी जो भी आवश्यकता है, उनकी जो भी जरूरतें हैं, प्रभु जैसा ये तेरा वचन कहता है, तुझ में जो अनुग्रह हमने पाया है उस अनुग्रह में मैं कहता हूं कि मेरा परमेश्वर सुनने वाले हर एक व्यक्ति की हर एक आवश्यकताओं को आज यीशु मसीह में पूरा करे। प्रभु तेरी स्वर्गीय संपत्ति में से उनकी सारी आवश्यकताएं, जरूरतें आज पूरी हो जाए प्रभु यीशु मसीह नासरी के नाम से। प्रभु जितने भी लोग बीमार हैं, प्रभु तेरा पवित्र आत्मा, सामर्थ्य आत्मा अभी उनको छुए।
हर एक दुष्टात्माएँ, अशुद्धात्माएँ, बीमारियों के पीछे कार्यरत दुष्टात्माएँ, इस संसार का हर एक असत्य, मीडिया का हर एक असत्य, आज यीशु मसीह नाजरी के नाम से हम उसको बांधते हैं, उनकी ऐसी हर एक असत्यता को हम तोड़ते हैं। यदि किसी के जीवन या परिवार में अंधकार का सामर्थ्य आज कार्य कर रहा है, हर एक दुष्टात्माओं को, अशुद्धात्माओं को हम डांटते हैं और हुक्म करते हैं कि इस जीवनों में से, इस परिवार में से दूर हो जाए प्रभु यीशु मसीह नासरी के नाम से। हर एक बीमारियों को हम डांटते हैं कि इस जीवन में से, इस शरीर में से दूर हो जाए और प्रभु वो तेरी चंगाई को प्राप्त करे, तेरे उद्धार को प्राप्त करे, प्रभु तेरे छुटकारे को प्राप्त करे। Be healed right now in the mighty name of Lord Jesus Christ. Be healed, set free, संपूर्ण रीति से स्वतंत्र हो जाए यीशु मसीह नासरी के नाम से। इस संसार की हर एक असत्यता से उन्हें स्वतंत्र करे और प्रभु तेरी सत्यता हमारे हृदयों में, हमारे मनों में बस जाए। प्रभु आने वाले समय के लिए मेरी प्रार्थना है हर एक विश्वासियों को प्रभु देखते हुए आत्मिक आँखें दे प्रभु, सुनने वाले आत्मिक कान दे प्रभु, कि प्रभु इस संसार की बातों के ऊपर जो उनको प्रकट किया जाता है वो नहीं, पर प्रभु तेरा वचन, तेरा आत्मा क्या कहता है वो बातों को वो समझ सके। प्रभु हम कहीं भी डिसीव ना हो, इस संसार की कोई भी बातों में हम डिसीव ना हो, पर प्रभु तेरी सत्यता में और तेरी इच्छा में हम आगे बढ़े। प्रभु तेरी इच्छाओं को इस पृथ्वी के ऊपर हम पूरा करें, तेरे स्वभाव में हम बनते जाए, तेरे जैसे हम बनते जाए। प्रभु आने वाले समय के लिए और तेरे दूसरे आगमन के लिए हमें तैयार करे, तेरे आने वाले राज्य के लिए हमें तैयार करे। सारा आदर, मान, महिमा, सम्मान हम आप ही को देते हैं, प्रभु यीशु मसीह नासरी के नाम से मांगते हैं, आमीन, आमीन।